Hi everyone, I hope you all will be fine. Welcome back once again हमारे आज की न्यू वीडियो में। सबसे पहले हर दिन की तरह दरख्वास्त करूंगा कि आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें और लाइक करें और जितना हो सके शेयर करें। हमारा चैनल है independent learn education. आज का जो हमारा टॉपिक है वो है Elements of Education. पिछली तीन वीडियोस के अंदर हमने education की डेफिनेशन, उसकी टाइप्स और मोड्स को डिस्कस किया है। आज हम Elements of Education को डिटेल से डिस्कस करेंगे। Education is a social process which consists of various elements. These integrated elements make the process of education a purposeful activity. Education जो है ये डिफरेंट एलिमेंट्स से मिलकर मुकम्मल होता है और ये जो एलिमेंट्स हैं ये आपस में इंटरकनेक्टेड हैं, इंटीग्रेटेड हैं और इन्हीं की वजह से, इन एलिमेंट्स के मिलने की वजह से education है जो है वो एक पर्पसफुल एक्टिविटी बन जाती है। आपको मुख्तलिफ़ बुक्स में मुख्तलिफ़ एलिमेंट्स मिलेंगे, लेकिन जो हमारे पास मेन एलिमेंट्स हैं वो ये हैं। सबसे पहले है ऑब्जेक्टिव्स ऑफ education, कि education को हासिल करने के ऑब्जेक्टिव्स क्या हैं, कि education की ज़रूरत क्यों पैदा हुई और education के लिए education हासिल करना क्यों ज़रूरी करार दिया गया। अगर हम बात करें एक मुहज़्ज़ब माशरे की, तो माशरे के तमाम असूल ज़वाबित को समझने के लिए हमें education की ज़रूरत पड़ती है। और बहुत से एजुकेशनिस्ट या उलमाए कराम या education की समझ रखने वाले education का ऑब्जेक्टिव्स कुछ इस तरह से बयान करते हैं। मशहूर एजुकेशनिस्ट वलीउल्लाह हज़रत शाह वलीउल्लाह रहमतुल्लाह अलैह ने तालीम को कुछ यूँ बयान किया है, उसका मकसद कि तालीम को खैर और शर में तमीज़ करके खैर को अपनाने और शर को दबाने का अमल करार दिया। और दूसरी तरफ अगर हम अल्लामा इकबाल रहमतुल्लाह अलैह की बात करें तो उन्होंने तालीम को तामीर ख़ुदी यानी कि सेल्फ़ एक्चुअलाइजेशन का नाम दिया। तो इससे पता चला कि education जो प्रोसेस है, इसके ऑब्जेक्टिव्स हैं जो एक इंसान की नशोनुमा, उसकी सलाहियतों की नशोनुमा, उसकी social abilities, emotional abilities, moral abilities, spiritual abilities, physical abilities और उसकी और बहुत सारी जो सलाहियतें हैं उसकी नशोनुमा करती है। तो सबसे पहला ऑब्जेक्टिव्स, सबसे पहला जो एलिमेंट है वो हमारा ऑब्जेक्टिव्स ऑफ education है। दूसरा है करिकुलम। अब करिकुलम क्या है? उर्दू में जिसे हम निसाब भी कहते हैं कि हमने बच्चे को पढ़ाना क्या है। अगर आम अल्फाज में हम इसकी बात करें, इस वर्ड की, जो एक लैटिन वर्ड है करिकुलम, इसके मायनी है कि शाहरा, एक सीधे रास्ते पे चलते हुए अपनी मंजिल तक पहुंचना। तो करिकुलम स्टूडेंट को एक रास्ता दिखाता है जिस रास्ते पे चलकर स्टूडेंट अपने ऑब्जेक्टिव्स को पूरा कर लेता है। उस करिकुलम के अंदर बुक्स भी आ जाती हैं, उसकी फ़िज़िकल एक्टिविटीज़ भी आ जाती हैं, उसकी को करिकुलर एक्टिविटीज़ भी आ जाती हैं। वो करिकुलम वो अपने एजुकेशनल इंस्टीट्यूशन में रहकर भी कंप्लीट करता है और उससे बाहर की एक्टिविटीज़ में भी रहकर उस प्रोसेस को कंप्लीट करता है। थर्ड है टीचर। अब टीचर जो है वो उसका education के अंदर सेंटर रोल है। अगर हम बात करें इस्लामी माशरे की तो टीचर को या उस्ताद को पैगम्बरी पेशा कहा जाता है। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने भी फरमाया, इन्नमा बुइस्तु मुअल्लिमा, बेशक मुझे मुअल्लिम बनाकर भेजा गया है। तो टीचर का काम क्या है कि वो बच्चे को एक ऐसा मिसाली शख्स बना दे कि लोग उसको देखकर उसके किरदार की, अखलाक की मिसालें दें। तो मुअल्लिम का काम क्या है कि उसकी जो स्पिरिचुअल तरबियत है उसको करना, उसके अंदर ऐसे अखलाक पैदा कर देना या उसको इस तरह उसकी तरबियत कर देना कि वो अनपढ़ लोगों से मुनफरिद नज़र आए। मुअल्लिम की या टीचर की ये ज़िम्मेदारी है कि वो बच्चे को एक बेहतरीन तरीके से पढ़ाए और उस तरीके से पढ़ाए जिसमें बच्चा ख़ुद इंटरेस्ट ले। ऐसा ना हो कि टीचर पढ़ा रहा और बच्चे को बोरिंग फील हो रही हो।
इस तरह के टीचिंग मेथड्स में बच्चे को इंटरेस्ट नहीं आएगा और बच्चा बोर फील करेगा। और जो हमारा चौथा एलिमेंट है वो है स्टूडेंट या तालिब इल्म जिसे हम कहते हैं, जो इल्म हासिल कर रहा होता है। ये भी एक मेन एलिमेंट है education का। अगर स्टूडेंट होगा तो education का प्रोसेस होगा, अदरवाइज़ education का प्रोसेस मुकम्मल ही नहीं होता। तो सेंटर जो है हमारे पास education का या Elements of Education का यही एलिमेंट है स्टूडेंट। इसी की हमने तरबियत करनी है, इसी से हमने ऑब्जेक्टिव्स हासिल करने हैं, इसी को पढ़ाना है, इसी की नशोनुमा करनी है, चाहे वो ज़हनी हो, जिस्मानी हो, रूहानी हो, जज्बाती हो, अखलाकी हो। तो हमारे पास जो स्टूडेंट है वो अहम एलिमेंट है education के प्रोसेस का। उसके बाद हमारे पास जो है वो है लर्निंग, कि बच्चा सीखेगा कैसे, कि आप उसे किस तरह सिखाएं कि बच्चे के अंदर पॉजिटिव वैल्यूज़ पैदा हों, उसकी शख्सियत में जो तब्दीलियां हों वो क्या हों, मुस्बत तब्दीलियां उसके अंदर पैदा हों। ये क्या हो गई, उस बच्चे की लर्निंग हो गई। वक्त के साथ साथ बच्चे के अंदर जिस्मानी, अखलाकी, रूहानी और किरदारी बहुत सारी मुस्बत तब्दीलियाँ education के ज़रिए पैदा हो जाती हैं। उसके बाद जो हमारा प्रोसेस है या एलिमेंट है वो है टीचिंग, के टीचर जो है वो इस अहसन तरीके से या इंटरेस्टिंग तरीके से बच्चे को पढ़ाए कि बच्चे को उसके अंदर शौक़ पैदा हो, बच्चे का रोज़ाना दिल करे कि वो स्कूल जाए। टीचर अपनी टीचिंग मेथडोलॉजीज़ के अंदर ऐसी एक्टिविटीज़ या सरगर्मियाँ शामिल करे जिससे बच्चे के अंदर इंटरेस्ट और क्यूरियोसिटी पैदा हो। बच्चा जिस टीचिंग मेथड के अंदर सबसे ज़्यादा एक्टिव होगा, बच्चे की लर्निंग उतनी ही ज़्यादा होगी। उसके बाद है सोसाइटी। एक दफ़ा और मैं बताता चलूँ कि education क्या है, एक सोशल प्रोसेस है। पीपीएससी के एमसीक्यूज़ के लिए मोस्ट इम्पॉर्टेंट वर्ड है ये सोशल प्रोसेस, कि education एक कौन सा प्रोसेस है, सोशल प्रोसेस है। क्यों? क्योंकि निज़ाम तालीम का बराह रास्त किसी मुल्क के माशरे के मसाइल और ज़रूरियात से ताल्लुक़ होता है।
इसलिए निज़ाम तालीम और अमल तालीम माशरे के माहौल, इसके मसाइल और माशरे की ज़रूरियात को नज़रअंदाज नहीं कर सकते। तो माशरे के लिए, एक तरक्की पसंद माशरे के लिए बेहतरीन निज़ाम तालीम का होना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। उसके बाद इस सोसाइटी के अंदर अगर आप तरक्की चाहते हैं तो आप अपनी education का ग्राफ जितना ज़्यादा हो सके कर लें। उसके बाद लास्ट जो है वो इवैल्यूएशन है कि लास्ट में हम इवैल्यूएशन करते हैं स्टूडेंट की, टीचिंग की, टीचर्स की, टीचिंग मेथड्स की, करिकुलम की, कि आया कि हमारे जो ऑब्जेक्टिव्स जो हमने स्टार्ट में रखे थे वो अचीव हुए हैं या नहीं हुए। अब आपको मोस्टली जो बुक्स में Elements of Education मिलेंगे वो आपको चार मिलेंगे, जिनमें सबसे पहले होगा ऑब्जेक्टिव्स, करिकुलम, टीचिंग मेथड्स और इवैल्यूएशन। तो जो हमने पीछे आठ पढ़े हैं वो हमने उनको डिटेल से पढ़ा। इन चार के अंदर भी ये तमाम आठ के आठ एलिमेंट्स शामिल हो जाते हैं। टीचिंग मेथड्स के अंदर ही टीचिंग और लर्निंग आ जाती है, ऑब्जेक्टिव्स के अंदर ही स्टूडेंट की नशोनुमा आ जाती है, करिकुलम के अंदर हमारे टीचिंग मेथड्स भी आ जाते हैं, करिकुलम भी आ जाता है, और इवैल्यूएशन के या ऑब्जेक्टिव्स के अंदर ही हम अपने जो माशरती असूल हैं वो भी शामिल कर सकते हैं। तो बेसिकली अगर हम बात करें तो Elements of Education हमारे क्या हैं, चार, और अगर डिटेल से बात करें तो ये हमारे पास आठ एलिमेंट्स मौजूद हैं। तो आज के लिए इतना ही। My best wishes with all of you. हम अपने मोटो के साथ आज के लेक्चर को ख़त्म करेंगे। Learn and lead the world independently. Subscribe my channel and follow me on Facebook page. Thank you.